अम्बेटकर के दुस्मन भाग छह अम्बेटकर के भक्त ही कर रहे हैं भारतिय सम्विधान को खत्म आपको क्या लगता है कि समराट असोक का जो सासन गया या समराट असोक ने जो भगवान बुद्ध का सम्विधान अपने देश में लागू किया पूरे भारत में लागू किया और उस समय जो ब्रहद भारत बनाया और जिसका सासन और सोसासन इतना लाजवाव इतना बढ़िया किया कि पूरे हिस्ट्री में उनके पोते तक एक भी बिदेशी आकबन का कहीं जिक्र नहीं है नहीं कोई ब्रेशी हमला करने की हिम्मत हुई नहीं असोक के सासन में कोई भूका मरा नहीं असोक के सासन में किसी को परिसानी हुई वो सारे के सारे जो अस्पिताल बनाए जानवरों के मनुस्य के जितने भी प्याप्यारियों के लिए जो ध्रमसालाएं सराएं बनाई जितने भी पुस्तकाले बनाए जितने भी सड़कमार्ग बनाए जितने भी प्याओ बनाए जितने भी लोगों की सुख सुविधा के केंद बनाए जितने भी ध्रमसालाएं या जितने भी आंगन या जि इतने 84 हजार, वो किताब, वो इस्तूब, वो इस्तंब, वो पगोडा, वो जितने भी चीजें बनाएं, वो सारी की सारी, आपको क्या लगता है कि भारत में जो आए घुसपैटी हैं, उन्होंने खतम की, आपको क्या लगता है कि उस सम्मिधान की जो धजियां उड़ाई हैं वो भारत में आए हुए घुसपैटियों ने किया है, जो लोग आपको ये पढ़ाते हैं और ये बताते हैं कि भारत के कुछ लोग बाबा साव अमबेट करके सम्मिधान को लगातार खतम कर रहे हैं, या वो बार बार ऐसा कह रहे हैं कि हम सम्मिधान बदलेंगे, हम ये भी लोगों को बताया जा रहा है कि बाहर के लोग या घुसपैटियों लोग या भारत के कुछ लोग ऐसा कर रहे हैं वो बिलकुल आपको जूट बताया जा रहा है, बाहर का कोई भी घुसपैटिया या बाहर का कोई भी व्यक्ति या बाहर का कोई भी आदमी उसकी इत प्राइब श्रव बिदल सकें। ये बिल्कुल जूट बात है, दरसल भारत के सम्विधान को अगर कोई खतम कर रहा है, तो वो अम्बेटकर भक्त खतम कर रहे हैं। अम्बेटकर भक्त मिलके, पूरी जी जान से कोशिस में लगे हुए हैं, कि हम अगर ध्यान देंगे तो सम्विधान में जब आग लगाई जाती है तो बहुत सारे लोग इसका विरोध करते हैं मगर अलग अलग करते हैं पहले अपना फोटो चिपकाते हैं फिर वो इसका विरोध करते हैं तो बेसिकली वो विरोध नहीं कर रहे हैं, वो विरोध के रूप में अपना फोटो भिज रहे हैं कि हम नेता हैं, देखो हमने विरोध किया, और सब लोग इखटे होके विरोध नहीं कर रहे हैं, नहीं इखटे होके आ रहे हैं, वो लोग इस सम्विधान को बहुत कम लोगो का गोचित करते हैं वो कभी ये नहीं कहते कि ये सम्मिधान विस्व व्यापी है भारत व्यापी नहीं विस्व व्यापी है विस्व के लोग मानते हैं कैसे मानते हैं कोकि इस सम्मिधान से विदेश की नीती चलती है इस सम्विधान से विदेशों में लोग जाते हैं इस सम्विधान से विदेशों की लोग खुस होते हैं और इसकी कॉपी करते हैं, इसकी प्रसंसा करते हैं इसकी अनुसंसा करते हैं इस सम्विधान के तहत में भारत को सबसे बड़ा democratic गड़ राज्य होने का तमगा मिला हुआ है जिसकी संक्या सबसे जादा है इसलिए ये दुनिया की धरोवर है दुनिया की प्रॉपर्टी है मर कुछ लोग इसको कहते हैं कि ये कुछ चंद लोगों की प्रॉपर्टी और धरोवर है तो बाकी लोग कहते हैं कि तुम ही बचाओ तुम ही देखो इसका क्या करना है क्या नहीं करना है तो सब लोग उसका क्रेड़िट ले लेने के लिए उसकी वावाई लेने के लिए कि देखो हम सम्विधान के सबसे बड़े सरनक्षक हैं दस्कियों हजार ऐसे संख्षकों के संख्षन बना चुके हैं वाप लोग और आप इतने छोटे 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 टुकड़ों में बटे हुए हो कि अगर आपके सामने सम्विधान को जला दे जाए तो आप कुछ नहीं कर सकते सिवाए फेस्बुक पर फोटू प अगवान बुद्ध का लागू किया था ब्रंदत कभी खतम नहीं होता ब्रंदत को खतम करने के लिए रणनीती अपनाए गई कि पहले जितने लोग थे ब्रंदत के सासन में उनको करट किया गया उनको करट किया गया उनको शराप किलाई गई उनको व्यपचाय कराया गया उनको हत्याक करनी सिखाए गई, उनको जूट बोलना सिखाया गया, उनको पाप करना सिखाया गया, उनको जितने भी पाप होते हैं, पंसील वाले वो सारे उनसे हटाया गया, क्योंकि उसमें पंसील का सासन चलता था, लोग बड़े समझदार थे, सच्चे थे, सच्चाई के बल होता है तो उनके सच्चाई के बल को तोड़ने के लिए उनको सराप परोसी गई उनको वेवचार परोसा गया उनको जूट बोलना सिखाया गया उनको कतले करना सिखाया गया ये सारी चीजें उनको चोरी करनी सिखाया गई जब वो कमजोर हुए तो सेना में करफशन फैलाए गया जो सेना थी, लोगों में करफशन फैलाए गया जब लोग करफट होगे, भ्रष्ट होगे तो लड़ने लाइक बचे नहीं तब ब्रहंदत के पेट में तलवार मारी और जब ब्रहंदत के पेट में तलवार मारी तो ब्रश्ट लोगों में से कोई भी खड़ा नहीं हुआ और हुए भी होंगे तो अलग-अलग उनका कोई सुनता नहीं है ठीक ऐसे ही बावा साब का जो सम्मिधान आपने गोशित कर दिया है जो भारत का बेसिकली सम्मिधान है जो दुनिया का सम्मिधान है उस सम्मिधान में बड़ी सारी ताकत होती है मगर वो ताकत तब है जब लोग उस सम्मिधान के अकोर्डिंग व्यवार करें और अपना चरित उचा रखें और उसमें जो संग वाली बात है संग गणराज्य यानि भारत एक संग गरदाज है तो आप सबको संग बनाना पड़ेगा एखटा होना पड़ेगा आप एखटे होके अगर आवाज देंगे तो फिर सम्विधान को कोई छेट शार नहीं कर सकता क्योंकि जो लोग ये कहते हैं कि हम तो सम्विधान बदलने आए हैं हम तो सम्विधान बदलेंगे तो बड़े इमानदार बड़े सक्चे हैं वो कह रहे हैं वो जूट नहीं बोला हैं कोई statement भी अगर आती है अक्वार के अंदर तो वो बड़े इमानदार रो बड़े सक्चे हैं मैं उनकी सच्चाई का और उनकी मानदारी का बहुत ज़्यादा कायल हूँ कि वो जूट नहीं बोलें जो करना चाहते हैं वो पता रहें आपको अगर आप में दम है आप में समझदारी है तो आप इखटे हो जाईए वो नहीं करेंगे और आप में अगर समझदारी नहीं आप बेफूफ हैं आप आधे जीवी हैं आपको अकल नहीं है आपका एगो जादा है आपने दस्यार संख्था बना रखे हैं आपको नितागरी का शौक है आपने पेजटेंट बनने का शौक है आप एकटे नहीं हो सकते, बावास आपके उस सिध्धानत को नहीं मान सकते, जिसमें ये कहा गया है कि संग्डित होना है, आप संग्डित होने का मतलब समझते हैं, कि लोग संग्डित हो, आप संग्डित होने का मतलब ये नहीं समझते हैं, कि सभी को संग्डित होना है, उसम आपकी तरब से ड्रामे वाजी है, आपकी तरब से अपना फोटो लगा के दुनिया को ये बताने का है कि देखो मैं नेता बनने वाला हूँ, मुझे नेता बनाओ, तो को सम्मिधान जाने वाला है, तुम सोच लो, समझ लो, तुम मेरे पीछे आना चाहते तो आ जाओ, अगर तो करेंगे, आप में दम है, आप में ताकत है, तो आप एकटे हो जाएए, आप एकटे हो जाएंगे, तो मैजोर्टी में आप आ जाएंगे, तो मैजोर्टी की चलती है, फिरू अपना जो मनतब है, उसे बापिस ले लेंगे, अपनी बात बापिस ले लेंगे, जो मैजोर शरनं गच्छामे धंगंशरनं गच्छामे संगंशरनं गच्छामे शरनं गच्छामे धंगंशरनं गच्छामे संगंशरनं गच्छामे